नमस्कार, स्वागत है आपका अपना उत्तराखंड में। खबरों की शुरुआत करते हैं। कुंभ के दौरान श्रद्धालुओं को हर दिन इस बात की जानकारी मिलेगी कि गंगा का जल नहाने और आचमन लायक है या नहीं। अभी तक जांच शेड्यूल के लिए केंद्र की गाइडलाइंस का इंतजार किया जा रहा था। अब इसको लेकर केंद्र प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की ओर से प्रदूषण बोर्ड मुख्यालय देहरादून को दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। इसके तहत कुंभ में गंगा के जल की प्रतिदिन मॉनिटरिंग की जाएगी, साथ ही प्रत्येक दिन का डेटा केंद्र सरकार को भी भेजा जाएगा। वैसे तो गंगा के उद्गम स्थल गोमुख से निकलने वाली गंगा सबसे पहले हरिद्वार में पहुंचती है। ऐसे में गंगा का जल नहाने और आचमन के लिहाज से शुद्ध माना जाता है। लेकिन जब से गंगा में आश्रमों और होटलों का सीवर गिरने लगा, तब से गंगा के जल में अशुद्धि का स्तर भी बढ़ने लगा है। प्रयागराज और बनारस तक जाते जाते जल में अशुद्धि की मात्रा और भी बढ़ जाती है। ऐसे में कुंभ के दौरान श्रद्धालुओं को नहाने और आचमन करने के लिए मानकों के अनुरूप जल मिल रहा है या नहीं, इसकी जानकारी देना जरूरी हो जाता है। इसी मद्देनजर केंद्र सरकार प्रत्येक कुंभ पर जल की मॉनिटरिंग करने के लिए गाइडलाइंस जारी करती है। हरिद्वार में मकर संक्रांति से प्रारंभ हो रहे कुंभ के लिए गाइडलाइन का इंतजार किया जा रहा था। अब जो गाइडलाइंस आई हैं, इसके अनुसार 14 जनवरी से प्रत्येक दिन गंगा के जल की गुणवत्ता की जांच की जाएगी। उत्तराखंड एसटीएफ यूपी के बदमाशों की संपत्तियों का कच्चा चिट्ठा खोलने में जुट गई है। यूपी पुलिस ने एसटीएफ को कई बदमाशों का ब्यौरा सौंपा है, जिन्होंने यहां बड़े पैमाने पर निवेश किया है। इन संपत्तियों को अटैच करने के लिए यूपी पुलिस ने उत्तराखंड एसटीएफ से सहयोग मांगा है। जल्द ही उत्तराखंड एसटीएफ इन बदमाशों को बिल से बाहर निकालेगी भी और संपत्तियों को अटैच करने में यूपी की मदद भी करेगी। दरअसल उत्तर प्रदेश में बदमाशों के सफाई का अभियान लंबे समय से चल रहा है। यूपी पुलिस इन कुख्यातों की संपत्तियों को अटैच करने में भी जुटी है। इस डर से कई बदमाशों ने उत्तराखंड के शहरों में पनाह ली है। उन्होंने यूपी पुलिस की इस मुहिम से खुद को बचाव करने के लिए यहां संपत्तियां भी खरीदी। किसी ने फ्लैट लिए तो कई रिश्तेदारों के नाम पर मकान कर उनमें परिवारों को बसा दिया। इन्हीं सबकी आड़ में ये बदमाश उत्तराखंड में आते जाते रहते हैं। पिछले दिनों एसटीएफ मेरठ जोन ने उत्तराखंड एसटीएफ के एसएसपी को ऐसे दर्जन भर से ज्यादा बदमाशों की सूची सौंपी थी। यूपी में इन बदमाशों की संपत्तियों को अटैच किया जाना है। चूंकि मुकदमे यूपी में ही दर्ज हैं तो अटैचमेंट की कार्रवाई भी यूपी पुलिस को ही करनी है। अब यहां एसटीएफ इन संपत्तियों का ब्यौरा जुटाने में लग गई है ताकि इन बदमाशों को उत्तराखंड से भी सदा के लिए साफ कर यूपी पुलिस की मदद की जा सके।
मसूरी पहुंचे बॉलीवुड अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती की सेहत अचानक बिगड़ गई। सूचना पर सिविल अस्पताल से चिकित्सकों की टीम होटल पहुंची और उनकी जांच की। डॉक्टरों के अनुसार अब उनकी सेहत में सुधार है। शहर के जिला उप चिकित्सालय के सीएमएस डॉक्टर यतेंद्र सिंह ने बताया कि मिथुन होटल सवाई में ठहरे हैं। शनिवार को होटल से फोन कर बताया गया कि वे अस्पताल आने में असमर्थ हैं, इसलिए डॉक्टरों की टीम को होटल भेजा गया। डॉक्टरों ने जांच के बाद उन्हें जरूरी दवाएं दी, जिससे उन्हें आराम मिल गया। तबीयत खराब होने की वजह से उनकी शूटिंग आज रद्द कर दी गई थी। सूत्रों के अनुसार मिथुन को उल्टी दस्त की शिकायत थी। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत के जन्मदिन पर रविवार को भाजपा महानगर इकाई द्वारा विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। साथ ही यज्ञ और हवन कर मुख्यमंत्री के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ और दीर्घायु की कामना की गई। रविवार सुबह 10 से 11 बजे प्रदेश की खुशहाली के लिए विष्णु यज्ञ, दोपहर बाद 3 बजे शाम 5 बजे तक महानगर कार्यालय में सुंदरकांड, अल्पसंख्यक मोर्चा द्वारा सुबह 11 बजे से दोपहर बाद 3 बजे तक महानगर कार्यालय में रक्तदान शिविर आयोजित किया गया। सुबह सवा ग्यारह बजे युवा मोर्चा द्वारा खेल सामग्री का वितरण किया गया। इसके अलावा विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम, खेल गतिविधियां और अन्य कार्यक्रम आयोजित किए गए। फिलहाल अपना उत्तराखंड में इतना ही। नमस्कार।